इस समिधान को खतम करने के लिए आज की सरकार तुली हुई है वो तैक कर चुकी है अगर अगली बार जीती अगर अगले चुनाओं को जीता इन्होंने अगले साल तो भारत का समिधान के पूरी जो आत्मा है वो खतम कर दी जाएगी कुछ भी बचने देंगे उनके जो आका है RSS के जो सब्ते बड़े प्रभुक कलाते हैं मौन भागवत जी उन्होंने पिछले साल गोवा में कारेकरताओं के प्रशिक्टिन शिवर में कहा ये जो समिधान है जिसकी ललकार पर आपने देश में यात्रा निका लिए उसके बार की आवाद नहीं है ये तो योनो ugi इनिकल कर है ये अमारा नहीं है जो लोग तंडर पना है समीधान से उसके बारे मिं महौन भागवत जी ने बोला कि ये भारत की पुरानी शच्कति से नहीं निकला है ये कही और की संच्ट्ति से निकला है यही RSS के लोग उनके बनाये वे प्रधान मंत्री मोदी जी बावा सावं बेटकर की मूर्ती पे माला पहनाते हैं, उनकी मूर्तिया बनाते हैं, उनका नाम लेके वोट कठा करते हैं, पर पीछे से उस समिधान को खतम करने की बात करते हैं, जो बावा सावं बेटकर ने भारत को दिया, और ये जब कहते है ये भारत की प्राचीन संस्क्रती से नहीं निकला तो क्या कहते हैं एक मिट के लिए वो भी सोच ली है वो यही कहते हैं हमारी जो ब्रामनवादी संस्क्रती थी उसका ब्रामनवादी संस्क्रती से ब्रामनों से कुछ लेना देना नहीं है जो ब्रामन साथी बैदेव घबडा जाएगा किसको शिक्षा से वंचित किया जाएगा और पुषले 5,000 साल में इस ब्रहमनवादी जाती म्यवस्था ने देश के तमाम लोगों को तो देश के 80 सी से ज़्यादा लोग हैं वो दलित हैं, आदिवासी हैं, वो OBC है, वो मुस्लिम है, देश के बहुजरों को ज्ञान से वंचित करके रखा है बाबासवाम बेट करने तब 1936 में आवान दिया अजादी के लड़ाई के दोरान उनने आवान दिया क्या दिया आवान जाद करेंगे? शिक्षित बनो, संगर्श करो, संगर्टित हो शिक्षित होना है तो संगर्श करना पड़ेगा और संगर्श करना है तो संगर्टित होना पड़ेगा इस साफ साफ उनने आवान दिया उस समय आवान दलिक युवाउं के लिए था आज वो आवान भारत के तमाम जिवाओं के लिए आवान बन चुका है जब बावासाम बेटकर ने इस समिधान को बना कर पूरा किया 1949 में और 25 नवंबर को उन्होंने समिधान सभा को पेश किया और समिधान सभा ने उस दिन उसको अंगिकार किया मान लिया कि देश का समिधान होगा तो उसमें उन्होंने अपने भाशन में एक बात कहीं जो याद करेंगे हम सम फाइदा होगा उसको याद करके 1949 25 नवंबर का बावासाम बेटकर का भाशन उन्होंने कहा एक बहुत बड़ी विडमना देश में पैदा होने वाली है विसंगती पैदा होने वाली है इस समिधान के कारण क्योंकि ये तो हर नागरिक के वोट को एक की कीमत बरावार है अम्मानी वोट दे या आप मेंसे कोई मजदूर किसान वोट दे कोई भी वोट दे वो बरावर की कीमत का है लेकिन हमारे समाज में गैर बरावरी और भेदभाव बना हुआ है गैर बरावरी और भेदभाव जब तक भारत में बना रहेगा इस समिधान के रहते हुए भी रहते हुए भी शोशन खतम नहीं होगा और गरीवी खतम नहीं होगी अगर शोशन खतम नहीं हुआ गैर बराबरी खतम नहीं हुई भेदभाव खतम नहीं हुआ तो वो दिन दूर नहीं है जब हमारे देश में ऐसी उतल पुदल होगी सारा बहुजन अवाम उठ खड़ा होगा आज भारत को मोजी सरकार ने वहाँ लाकर खड़ा कर दिया है जिसके लिए बावसाम बेट करने का तो ऐसा होगा मोजी सरकार ने का लो हम करके दिखाते हैं बहुजन अवाम को इतना खदेर देंगे इतना पीछे कर देंगे इतना शोशन करेंगे इतना वंचित करेंगे शिक्षा से ज्ञान से कि वो फिर उट खड़ा हुआ है आप उट खड़े हुए हैं हम बावसाम बेट कर को याद करेंगे और अब मैं आपके सामने समय कम है और मुझे कहा गया जल्दी बात कहनी है तो इसलिए मैं ये बात करूँगा कि पिछले चार साल में जिसके बदौलत अगले साल वो चुनाओं में आप से वोट मांगने आएंगे पिछले चार साल में मुझे की सरकार यानी आरस्स की सरकार राश्टियु सेमसे की सरकार करें तो बहतर होगा आरस्स की सरकार ने क्या किया क्या दिया क्या च्छीना इन्होंने भारत के समिरान का उनननकर टेवे क्या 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 इसके कुछे चंदे बातों का मैं जिकर करूँगा जैसे ही इनके हाथ में सकता आई तो हमारे कई विश्विज्यालों में और कॉलेजों में भारत के युवा चात्र ये अवाज उठा रहे थे, उनके मन में जो बाते थी वो कह रहे थे गरिभी हटाने की बात कर रहे थे, भेदबाओं मिटाने की बात कर रहे थे, वो आजादी मांग रहे थे तो क्या किया? मोधी सरकार ने उनको कहा तुम देश डोही हो उनके देश डोही का बिल्ला लगा दिया भारत के युवाओं पर छात्रों पर अगर भगत सिंग चहीद भगत सिंग दिन्दा होते तो वो यही करते जो जवारा नेरी उनुसी, जेनियों के डिली उनुसी के, बर्दबान विशुदाले के हेदराबाद सिंट्रली उनुसी के तमाब इलाबाद विशुदाले के बरार्ज हिंदू विशुदाले के चात्रों चात्रों ने किया और उनके उन्हों रंग पे उनकी आजादी पर अंकुष लगा दिया यानि भारत के समीदान का अनुछेट-9 खतम कर दिया अब आगे क्या किया अब वो कहते हैं कि हम 80. 50. सरकारी स्कूल बंद कर देंगे 80. 50. सरकारी स्कूल बंद कर देंगे और बंड करके केवल 20 फिस्जी स्कूल बचेंगे और उनमें बड़ी बड़ी इमारते बनेंगी और वहाँ पे केवल अमीरों के बच्चे जाएंगे उनका बड़ा गुंगान गाया जाएगा और ये काम करके वो भारत के सम्विधान का अनुच्छे 14 जो कहता है भारत का अब दुनिया के बड़े बड़े कॉर्परेट इजारेदारों को पुजी पत्यों को बेची जा रही है बेची तेजी से जा रही है और ये हुकम कहां से आ रहा है मोदी जी को ये हुकम आ रहा है दुनिया की पूरे बाजार से बाजार का हुकम है वो हुकम है विश्व बै गई देश को देश से तैय किया देश की जनता ने हम किसी और दुम्या की सरकार के नीचे नहीं आएंगे वो एक बारी फिर दुम्या की सरकार के नीचे आ गए और देश को गुलाम बना दिया इस सरकार ने गुलाम बना दिया है अब हमें लड़ाई लड़नी है अपनी खुल किस बात की लड़ाई लड़ा है कि देश के सब बच्चों को चाहे वो Sometimes अदिवासियों के हो डलितों के हो おड़ी सी के हो मुसंमानों के हो या वो हम अम्मानी अड़ानी के बच्चे हो उन सब के बच्चों को बराबर की शिक्षा मिलेगे उसको समान शिक्षा व्यवस्ता बोला केजी से लेके पीजी तक नर्सरी से लेके पीजी तक यानि यूरिस्टी तक Medical College की शिक्षा, Engineering College की शिक्षा, Management की शिक्षा पूरी तोर पर मुफ्त होनी चाहिए, एक पैसा फीस नहीं लगनी चाहिए एक पैसा फीस नहीं लेनी चाहिए किताब हो, कौपी हो सबकी कीमत सतार रजा करेगी मेरे दोस्तों इसलिए तो उनको टेक्स देते हैं हम, आप सब टेक्स देते हैं और टेक्स अदाम कुछ भी हो GST हो, PST हो आप चिंता मक्य जे टेक्स दे रहे हैं हम हमसे कितनी बारी फीस लोगे हमसे टेक्स भी लोगे उसके बाद दुबारा भी फीस लोगे हमसे कितनी बारी फीस लोगे, पूछिया जब चुनाव होगा, तो आप R.S.S.T. के भेजे विए भाजपा के लोगो से पूछिएगा, कितनी बारी फीस बागोगे पूछिएगा उनसे अब हम पूरी तोर पे मुप्त शिक्षा की बात कर रहे हैं फूरा सिर उठा का गर्व के साथ समीदान हाथ में पकड़के हमारे देश की हर रड़की दलित हो आदिवासी हो मुस्लिम हो बीसी हो देश के 85 फीजदी बहुजरों की रड़की हमने सपना देखा है इसकी लड़ाई जमीन के उतारी है आग की आता जिन जिन प्रांतों में गई उन सब जगों पर यह आवाज पहुँच चुकी है वह आवाज क्या है सबको शिक्षा एक समान और हम करते कौन देगा सबको शिक्षा एक समान यह सरकार नहीं दे सकती यह समीदाद विरोधी है कौन देगा भारत का मजदूर और किसान रड़के लेगा मजदूर किसान रड़ेगा इसके तम मिलेगी ऐसे नहीं मिले वाली कुछ तवफा नहीं देगा आपको हम लड़ेगे तो मिलेगी यह बिलकुत साफ होना चाहिए इसलिए हमारी एक और मांग है भारत के जो 14 लाग स्कूल है 14 लाग स्कूल है भारत में इन 14 लाग स्कूलों को केंद्री विद्याले के बराबर सेंट्रल स्कूल के बराबर कर दिया जाए इतना उचा किया जाए कि केंद्री विद्याले के बराबर हो और हम कदे कम से कम केंद्री विद्याले के बराबर हो कि हम उससे अच्छे स्कूलों की बात कर रहे हर एक स्कूल को आने वाली सरकार से चाहे इनकी बने किसी और की बने हर एक से हम पूशेंगे हर एक के हम कंडिडेट से पूशेंगे रिपत्याशी से पूशेंगे क्या तुम तयार हो आवाज उठाने के लिए तुम जीतो या ह किया तुम काम करोगे ऐसी शिक्षा व्यवस्ता के लिए अंबानी एड़ाने के बच्चे और खेत मज़ूर किसानों के बच्चे एकी स्कूल में पढ़ेंगे और इसलिए